ये पाँच एच पी pulverizer है। यहाँ से जो छोटे दाने रहते हैं, गेहूं है, बाजरी है, मक्का है, वो सब यहाँ से पीसेगा। फिर आपको जब मसाला में जैसे मिर्ची है, हल्दी है, वो आपको ये बारी है यहाँ से निकाल देने की, ये चीज़ यहाँ डाल देने का। और यहाँ से जब ये चीज़ ओपन करोगे तो यहाँ से पूरी हल्दी और मिर्ची डायरेक्ट चेम्बर के अंदर जाएगी। तो आपको एवरेज भी मिलेगी, इनपुट भी मिलेगा। चेम्बर के अंदर छः कटर का चेम्बर आता है, एक गैल्वेनाइज की जाली मिलती है। और ये जो जाली फंसाने का सिस्टम है, दोनों गैप के अंदर जाली फंसाने का है। यहाँ पे बीच में सेंटर में देख लेने का, गैप होगा तो बारीक नहीं आएगा, थोड़ा थोड़ा मोटा आएगा। फिर चेम्बर को अपन क्लोज बंद कर देते हैं एकदम कसने का। जब जहाँ से मान लीजिए कि एयर भी अगर आ जाएगा तो अपना बारीक आटा नहीं आएगा, आटा उठने का चालू हो जाएगा। ये कंटेनर है, इसके अंदर पीसने के बाद यहाँ पे आटा अंदर मिल जाएगा। ये पूरा भर दोगे तो ये डिब्बा भर जाएगा। डिब्बा भर जाने के बाद ये खाली करना है, वापस अनाज दूसरा डालना है। ये पाँच एच पी थ्री फेज का pulverizer है। इसकी कैपेसिटी पर आवर पैंतीस से चालीस किलो है। थ्री फेज की मोटर आएगी। ये डिजिटल पैनल है, ये एम्पियर सेट किया हुआ है, सोलह एम्पियर तक चलेगा लोड में, सोलह एम्पियर से ज़्यादा जाएगा ऑटोमेटिक ट्रिप हो जाएगा। ये डिजिटल पैनल है। स्टैंड के साथ में आठ जाली का सेट आता है। डिब्बे पे ऊपर रखने के लिए थैली रहती है, थैली यहाँ पे रखने का और चैम्बर के नीचे कसना है। आटा पीसेगा सीधा यहाँ से थैली से अंदर से कंटेनर में जाएगा। जाली में जितना आपको बारीक करना है उस हिसाब से जाली के ऊपर पंच के नंबर मारे हुए हैं। ये दो नंबर का पंच है, ये जीरो नंबर का पंच है। ऐसे जीरो से लेके सात नंबर तक की पंच की जाली आती है। छोटा बड़ा करने के लिए तीन नंबर का है, ये चार नंबर है, पाँच नंबर है, ये छः नंबर है, ये सात नंबर है।